गेट इंडिया न्यूस सदेव आपके साथ ये आपको दिखाता है भारत का और विश्व का सारा सच आग लगी है सीने में हुक्मरा सव्यफ्त है खून गई का पीने में तो राम मंदिर या बाबरी का पक्ष नहीं मैं लाई हूँ घायल भारत चीख रहा है चीख सुनाने आई हूँ मैं आरक्षी खुश्बु चोहान केंद्रे रिजर पुलिस बल आज सदन की राय से असहमत होते हुए वक्तावी पक्ष में अपने विचार प्रस्तुत करूँगी महोदय दर्द हद से तब गुजरने लगता है जब मेरी आखों के सामने ताज, पुलवामा, 36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सनी लाल रंकी सडकों के द्रश्य स कामने आते हैं, उस पर मेरे पतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा दिकारों के अनुपालना करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है, महोदय आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत, आज कल फ खरती में एक इंच भी कम नहीं लेते, मैं आधा शरीर कैसे ले लूँ, महोदय, आज इन मानवा धिकारों के कारण, इन आतंक्यों के बंगलों की आकाओं की नाखवनी हसती है, और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसीर रोती है, जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेधना, चिक चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भर्पूर गया, मां का सिंदूर गया, नन्यञों निहालों की लंगोटियां चली गई, छोटी छोटी बेट्यों की चोटियां चली गई, और आपके लिए तो एक आदमी मरहे शाहप, मेरे घर की तो रोतियां ही चली गई किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आवश्यक है क्योंकि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणाम बदल दिये गए हैं परन्तु आज मानवादिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंदे हुए हैं कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं क्योंकि महोदै भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का डर सता रहा होता है वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उगरवादी की राइफल से निकलने वाली गोली को ये तैकर ना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्णे लेना पड़ता है कि चाहिए वो किसी निर्दोश को लगे या की माधान में छोड़ देना कोई वीरता नहीं एक आत्म हत्या है क्योंकि पूल को श्रिंगार दो ये मूम्किन नहीं और एक वीर को जहनकार दो ये मूमें नहीं जो हात बान दे सेना के ऐसे मन वादिकार का पालन्स अंभब नहीं महोदै आज सत्यनिष्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान इन आतंकवादियों इन पत्थरवाजों से डरता है क्योंकि वो जानता है कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली अगर टारगेट को हिट नहीं भी करेगी तो भी 400 मिटर तक जाएगी और यदि इस बीच वो किसी निर्दोश को लग गई तो महोदै हमें अपनी नौकरी से हाथ तक दोना पड़ सकता है और महोदै अपनी नौकरी को बचाने की खातिर एक जवान आज ये सोचता है कि चाहे साप मरे या ना मरे परन्तु लाठी नहीं तूटनी चाहिए क्योंकि आज हमारे देश के हालात कुछ ऐसे हो गए है कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है हवाओं पर भी रोब डाला जा रहा है अरे हमी तो बुनियाद हैं आंत्रिक सुरक्षा की और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है महोदे जब पुलवाम हमी 44 जवान सहीद हुए 36 गर में 76 जवान सहीद हुए तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्ष में आकर खड़ा नहीं हुआ परन्तु जब JNU विस्पि ध्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे अफजल हम सर्मिंदा हैं जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं तो सारे मानवादिकार के ज्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा तो मैं भारत की बेटी अपनी भारती सेरा की तरफ से आज ये ऐलान करती हूँ कि उस घर में घुसकर मारेंगे जिस घर से अफजल निकलेगा वो कोख नहीं पलने दे हुए मैं सर्फ इतना ही कहना चाहूंगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की नहीं प्रकरिया पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाब जैसे आतंकी के लिए सरवोच नियाले के दरवाजी खोल दिये जाते हैं ऐसे देश से मानवादिकारों के अनपानला करते ह हुए आतंकबाद और उग्रवास से कभी नहीं निप्टा जा सकता मानवादिकार के नाम की दुहाईयां देने वालों सीमा पर लड़ा नहीं जाता चर्कों से शोलों के आगे रामायर पढ़ी नहीं जाती सीमा पर गोलों के आगे धर्ती के घोर गौहां से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एकम बम से रक्षा के बल एकम बम ही कर सकता है जैहिंच जैभरत